दोस्तों स्वागत है आप सभी का Bihar समाचार में। दोस्तों चलिए Bihar के बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर, Bihar में बीमारी पर सीएम का अलर्ट, कोरोना के खतरे को लेकर नई गाइडलाइन जारी, अब एक दिन में दो लाख लोगों की होगी जांच, बाहर से आने वालों पर विशेष नजर।
जी हाँ।
Bihar में कोरोना से बचाव की तैयारी को लेकर शनिवार को सीएम नीतीश कुमार ने कई निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत बाहर से आने वालों की जांच अनिवार्य कर दी गई है। मुंबई, केरल और तमिलनाडु से आने वालों की जांच जरूर करने और बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन के साथ सार्वजनिक स्थानों पर अलर्ट रहने का आदेश दिया है। साथ ही बच्चों को हो रही बुखार को लेकर अस्पतालों को अलर्ट मोड पर रहने को कहा है। एक दिन में दो लाख कोरोना जांच करने के भी निर्देश दिया गया है। साथ ही सीएम नीतीश ने कहा कि शहरी क्षेत्रों में जिनका टीकाकरण बचा है उनका जल्द से जल्द टीकाकरण कराए। ग्रामीण क्षेत्रों में भी विशेष अभियान चलाकर टीकाकरण में तेजी लाए। टीकाकरण ही कोरोना से बचाव का कारगर उपाय है। सीएम ने कहा, लोग मास्क का प्रयोग हर हाल में करें। यह कोरोना संक्रमण से बचाव के साथ साथ अन्य वायरल बीमारियों से भी बचाव के उपयोगी है। अगली बड़ी खबर, तेजस्वी ने नीतीश कुमार को लिखी चिट्ठी, कहा रघुवंश प्रसाद सिंह और रामविलास पासवान की मूर्ति लगवाए, जयंती या पुण्यतिथि को राजकीय समारोह घोषित करे। जी हाँ, तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखकर पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह और रामविलास पासवान के राज्य में आदमकद प्रतिमा स्थापित करते हुए उनकी जयंती या पुण्यतिथि को राजकीय समारोह घोषित करने की मांग की है। मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में इन्होंने कहा है कि दोनों राज्य की महान विभूति होने के साथ साथ प्रखर समाजवादी नेता थे। दोनों ने अपने सामाजिक सरोकार और सक्रिय राजनीतिक जीवन के माध्यम से राज्य की उल्लेखनीय सेवा की है। दोनों Bihar के ऐसे सपूत रहे जिनके व्यक्तित्व और कृतित्व से हम सभी बिहारवासी सदा ऋणी रहेंगे। बड़ी खबर, अधिक किराए के खिलाफ सख्ती, Bihar में 21 बस चालकों से वसूला गया जुर्माना, 28 वाहनों को किया गया जब्त, हेलमेट और सीट बेल्ट के खिलाफ भी अभियान। जी हां, परिवहन विभाग को लगातार शिकायतें मिल रही थी कि बस चालक मन किराया वसूल रहे हैं। ऐसी शिकायत परिवहन मंत्री शीला कुमारी तक पहुंची। बसों में निर्धारित दर से अधिक भाड़ा वसूली के मामले को लेकर विभाग गंभीर हुआ और इसके खिलाफ बड़े पैमाने पर अभियान चलाया गया। जिलों में बस स्टैंड और ऑटो स्टैंड से सार्वजनिक परिवहन के वाहनों के खोलने से पूर्व यात्रियों का फीडबैक लिया गया और शिकायत मिलने के बाद संबंधित बस मालिक या बस चालक पर कार्रवाई की गई। हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ साथ बस चालकों द्वारा अधिक किराया वसूली के विरोध शनिवार को सभी जिलों में चलाए गए विशेष जांच अभियान में कुल 330 वाहन चालकों पर कार्रवाई की गई। दो गुना किराया वसूल करने वाले कुल 21 बस चालक संचालक पर जुर्माना लगाया गया और बस सहित अन्य 28 वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई की गई। हेलमेट, सीट बेल्ट, मनमाना भाड़ा वसूली के साथ ही ओवरलोडिंग की भी जांच की गई।
अगली बड़ी खबर, Bihar में वाहन चेकिंग के दौरान पुलिसकर्मी नहीं करेंगे दुर्व्यवहार, ट्रैफिक आईजी का फरमान। जी हां, वाहन चेकिंग के दौरान पुलिसकर्मियों और ट्रैफिक जवानों के दुर्व्यवहार को लेकर पुलिस मुख्यालय स्तर से सभी जिलों के पुलिस पदाधिकारियों को पत्र लिखा गया है। राज्य के ट्रैफिक आईजी एमआर नायक ने निर्देश दिया है कि वाहन चेकिंग के दौरान पुलिसकर्मी संयमित व्यवहार का परिचय दे। हाल के दिनों में पुलिस कर्मियों के द्वारा वाहन चेकिंग के दौरान कई जगह दुर्व्यवहार का मामला सामने आया है। इसको लेकर पुलिस पब्लिक के बीच झड़प की भी नौबत आ गई है। इसकी शिकायत वरीय अधिकारी तक भी पहुंची है। ऐसे में ट्रैफिक आईजी ने निर्देश में कहा है कि यातायात में तैनात पुलिस पदाधिकारी व पुलिसकर्मी ड्यूटी निभाने और वाहन चेकिंग के दौरान अपने आचरण का विशेष ख्याल रखे। अगर कोई नियमों का उल्लंघन करता है तो संयमित तरीके से एमवी एक्ट के तहत नियामक कार्रवाई करे। वाहन चेकिंग के दौरान पुलिसकर्मी अपने व्यवहार को ठीक रखते हुए चालान काटे या अन्य कार्रवाई करे। इससे आम लोगों के बीच पुलिस की छवि भी बेहतर होगी और आक्रोश का भाव भी नहीं पनपेगा। अगली बड़ी खबर, Bihar के साढ़े तीन करोड़ श्रमिकों को मिलेगा सरकारी योजनाओं का लाभ, दिसंबर तक होगा रजिस्ट्रेशन। जी हां, Bihar के श्रम संसाधन मंत्री जीवेश कुमार ने नियोजन भवन में बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि इकतीस दिसंबर तक प्रदेश के तीन करोड़ सैंतालीस लाख कामगारों के निबंधन का लक्ष्य है, जिसे सभी अड़तीस जिलों में अभियान चलाकर हासिल करना है। सभी असंगठित क्षेत्र के कामगारों को राष्ट्रीय ई श्रम पोर्टल पर निबंधन कराए जाने हेतु सत्रह सितम्बर को श्रम कल्याण दिवस पर इस अभियान की शुरुआत होगी। साथ ही उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार ने देश भर के सभी असंगठित क्षेत्र के लगभग तैंतालीस दशमलव सात करोड़ श्रमिकों को ई श्रम पोर्टल जोड़ने की पहल की है। इसका उद्देश्य कामगारों तक सभी सामाजिक सुरक्षा योजनाओं का लाभ पहुंचाना है। केंद्र ने Bihar को तीन करोड़ सैंतालीस लाख श्रमिकों के निबंधन का लक्ष्य दिया है। अगली बड़ी खबर, Bihar के सत्ताईस सौ उनचालीस स्कूलों में शुरू होगी Smart class, बड़े साइज के टीवी स्क्रीन पर पढ़ेंगे आठवीं तक के बच्चे। जी हाँ, Bihar के मिडिल स्कूलों में पढ़ाई करने वाले गरीब और मध्यम वर्ग के बच्चों के लिए अच्छी खबर है। ये बच्चे Smart class में बड़ी स्क्रीन पर साइंस और मैथ की पढ़ाई करेंगे। शिक्षा विभाग की ओर से पहले चरण में सत्ताईस सौ उनचालीस मिडिल स्कूलों में Smart class योजना को लागू करने की तैयारी की जा रही है। प्रत्येक विद्यालय में Smart class तैयार करने के लिए दो लाख चालीस हजार रुपये खर्च होंगे। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि बच्चों को डिजिटल डिवाइस के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए सरकार लगातार काम कर रही है। Smart class में बच्चों को बड़ी स्क्रीन पर एजुकेशन सीडी के प्रदर्शन कर उन्हें खेल खेल में पढ़ाया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, Bihar में अधिकारियों के लिए बुरी खबर, जमीन का पैसा वसूलेगी सरकार, लापरवाह अफसरों पर गिरेगी गाज। जी हां, Bihar में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में तैनात अधिकारियों के लिए बुरी खबर है। नीतीश सरकार उनसे जमीन की कीमत वसूलने की तैयारी में है। ऐसे अफसरों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा जिनके संरक्षण में लापरवाही बरती गई और उसका खामियाजा सरकार को भुगतना पड़ा। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि सरकारी जमीन के संरक्षण में लापरवाही बरतने वाले राजस्व अधिकारियों पर एक्शन लिया जाएगा। पहले उनकी पहचान कर जांच होगी और फिर दोष पाए जाने पर ऐसे अधिकारियों से उस सरकारी जमीन की कीमत वसूली की जाएगी जो उनकी लापरवाही से सरकार के हाथ से निकल गई है। इसके लिए सरकार लिस्ट भी तैयार कर रही है। Bihar के इस गर्ल्स हॉस्टल में ट्राउजर पहनने पर लगी रोक, छात्राओं को हमेशा बुर्के में रहने का फरमान, लड़कियों ने इसे तालिबानी फैसला बताया। जी हां, Bihar के भागलपुर जिले में अल्पसंख्यक गर्ल्स हॉस्टल की छात्राओं ने जबरदस्त हंगामा किया। लड़कियों ने काफी पत्थरबाजी भी की। दरअसल गर्ल्स हॉस्टल में इन लड़कियों को ट्राउजर पर रोक लगा दी गई है। अधीक्षक इन्हें हमेशा बुर्के में रहने का आदेश दिया है। सुपरिटेंडेंट के इस फैसले को लड़कियों ने तालिबानी निर्णय बताया है। आपको बता दें कि भागलपुर में बीएन कॉलेज के पास स्थित अल्पसंख्यक गर्ल्स हॉस्टल में यह बवाल हुआ है। लड़कियां काफी हंगामा कर रही। हॉस्टल के गेट पर उन्होंने खुद रोड़ेबाजी की है। छात्राओं का आरोप है कि अधीक्षक गालियां देती है, हमेशा बुर्के में रहने को कहती है, तालिबान की तरह शरिया कानून लागू करना चाहती है। गर्मी में ट्राउजर भी पहने तो चीखती चिल्लाती है और घर वालों को झूठी जानकारी देती है कि आपकी बच्ची लड़कों से बात करती है। अगली बड़ी खबर, शिक्षा विभाग अक्टूबर में बीपीएससी को भेजेगी रिक्तियां, इसके पंद्रह दिन बाद प्रकाशित होगा विज्ञापन। पैंतालीस हजार आठ सौ बावन में से सोलह हजार प्रधान अध्यापक प्रधान शिक्षक पदों पर महिलाओं की होगी नियुक्ति। जी हाँ, पैंतालीस हजार आठ सौ बावन प्रधान अध्यापक और प्रधान शिक्षक बहाली के लिए आवेदन लेने की प्रक्रिया दिसंबर तक शुरू हो जाएगी। शिक्षा विभाग अक्टूबर में बीपीएससी को प्राथमिक विद्यालय में चालीस हजार पाँच सौ अठारह प्रधान शिक्षक और उच्च माध्यमिक विद्यालय में पाँच हजार तीन सौ चौंतीस प्रधान अध्यापक की रिक्ति भेजेगा। शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी तेज कर दी है। और अंत की बड़ी खबर, खुले में तंबाकू बेचने वालों पर निगम करेगा कार्रवाई, अनुमति के बिना नहीं खोल सकते हैं दुकान। जी हां, Patna नगर निगम एवं सीड संस्था द्वारा शहर में खुलेआम तंबाकू का इस्तेमाल करते एवं बेचने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। Patna नगर निगम द्वारा टास्क फोर्स अब ऐसे लोगों पर न सिर्फ जुर्माना लगाएगा बल्कि उन्हें सजा भी दिलवाएगा। शनिवार को Patna निगम के सीड द्वारा आयोजित वर्कशॉप में रणनीति तैयार की गई। गौरतलब है कि Patna क्षेत्र में हजारों की संख्या में तंबाकू की दुकानें हैं एवं खुले में लोग धूम्रपान एवं तंबाकू का इस्तेमाल करते नजर आते हैं। कोरोना नियंत्रण एवं लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर Patna नगर निगम अब इनसे सख्ती से निपटेगा।